इस वीडियो में फ्रेंड्स हम बात करेंगे व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन सेटिंग के बारे में। कई बार व्हाट्सएप की जो नोटिफिकेशन सेटिंग है वो हमें परेशान कर देती है या फिर व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन के बारे में हमें बहुत सारी चीज़ें नहीं पता होती है। जब व्हाट्सएप पर कोई नोटिफिकेशन आती है तो उसकी ट्यून किस तरह से बजती है, क्या हम उस ट्यून को बदल सकते हैं, या फिर ग्रुप में जब कोई मैसेज आए तो उसकी ट्यून अलग क्या सेट कर सकते हैं, जब कोई मैसेज करे तो उसकी क्या ट्यून अलग सेट कर सकते हैं। ये सारी चीज़ें आप किस तरह से कर सकते हैं ताकि आपको भी बार बार अपने फ़ोन को चेक ना करना पड़े। आपको सिर्फ नोटिफिकेशन से ही, नोटिफिकेशन ट्यून से ही पता चल जाएगा कि क्या आपको ग्रुप वाला मैसेज आया है या फिर आपको डायरेक्टली किसी ने मैसेज भेजा है। इस वीडियो में आपको नोटिफिकेशन के बारे में विस्तार से जानकारी देंगे, जिससे कि आप लोगों को काफ़ी सारी चीज़ें व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन के बारे में पता चलने वाली है। वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। तो सबसे पहले आपको सेटिंग में आ जाना है। व्हाट्सएप की सेटिंग में आने के बाद आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन का एक ऑप्शन मिल जाता है, थर्ड नंबर पर है, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। अब ये नोटिफिकेशन जो है व्हाट्सएप की, उसके ऊपर पूरा जो आ, पेज है वो यहाँ पर है, उसमें अलग-अलग तरीके की सेटिंग है। बाय डिफ़ॉल्ट सेटिंग आपके फ़ोन में कुछ इस तरह की होगी। अब हम इसको थोड़ा सा चेंज करके आपको बता देंगे। कन्वर्जेशन टून ट्यून यहाँ पर सबसे पहला ऑप्शन है, play sound for incoming and outgoing messages. तो इसको आपको सबसे पहले ऑन रखना है। अगर आप इसको ऑफ कर देंगे तो फिर आप अगली जो भी सेटिंग करेगी उसका कोई भी फ़ायदा नहीं होगा। तो बाय डिफ़ॉल्ट इसको ऑन ही रखिएगा। आते हैं नीचे, अब ये सेटिंग है मैसेजेस की, यानी कि अगर आपको कोई आपका फ्रेंड या फिर कोई भी रिलेटिव मैसेज करता है, फ्रेंड वगैरह, तो उसकी किस तरह से आप नोटिफिकेशन लेना चाहेंगे जब आपको मैसेज आता है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं नोटिफिकेशन टून, इसके ऊपर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अलग-अलग ट्यून बजेगी, जैसे कि यहाँ पर इस तरह की अलग-अलग ट्यून आप सेट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक सेट कर ली। उसके अलावा पॉपअप नोटिफिकेशन, नो पॉपअप है, यहाँ पर on screen, off screen and always show popup, यानी कि अगर आपको कोई मैसेज आता है तो अगर आपकी स्क्रीन लॉक भी है तो भी वहाँ पर शो होगा। अगर आप इसको ऑन करते हैं, ऑफ करते हैं तो वहाँ पर शो नहीं होगा। फिर आप जो चाहे वो कर सकते हैं। लाइट में आप इसे अलग-अलग कलर भी चूज़ कर सकते हैं। ये सेटिंग ज़्यादातर फ़ोन में अप्लाई नहीं हो पाती है लाइट वाली, लेकिन आप इसको भी ट्राई ज़रूर कर सकते हैं। उसके अलावा यूज़ हाई प्रॉपर्टी नोटिफिकेशन, तो ये भी कुछ खास मोबाइल में आ, सभी के वर्क नहीं करेगी, तो इसके लिए हम इसे स्किप कर देते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑन रहेगा तो ऑन ही रखिएगा। अब जो अगली सेटिंग आती है वो है ग्रुप्स की। पहली जो आ, हमने देखा वो मैसेज वाला था, जो कि इंडिविजुअल मैसेज कोई फ्रेंड वगैरह करता है, तो वहाँ पर आप अलग ट्यून सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर है ग्रुप वाली, तो अब ग्रुप में भी आपको अलग-अलग नोटिफिकेशन मिल जाती है। तो आप यहाँ पर भी अलग तरीके की इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शन हैं, इसमें से आप जो भी चाहे वो ले सकते हैं। जिससे होगा क्या, अलग अलग नोटिफिकेशन ट्यून बजेगी तो आप भी पता चला, आपको पता चल सकता है कि ग्रुप वाला मैसेज है या फिर किसी ने आपको डायरेक्टली मैसेज भेजा है। सेम ऑप्शन यहाँ पर भी है, अगर आपको मैसेज आता है ग्रुप से तो क्या आपका फ़ोन वाइब्रेट करेगा? बाय डिफ़ॉल्ट येस होगा, थोड़ा सा शॉर्ट में हम कर देंगे तो थोड़ा सा ही होगा और लॉन्ग करेंगे तो काफ़ी देर तक आपका फ़ोन वाइब्रेट होता रहेगा after group message group message आने के बाद। खैर इसे हम ऑफ़ कर देंगे क्योंकि वाइब्रेशन भी काफ़ी अच्छा नहीं होता है एज अ फ़ोन के लिए, तो इसे मैं ऑफ़ कर देता हूँ। पॉपअप नोटिफिकेशन लाइट के लिए दोनों ही ऑप्शन यहाँ पर भी है, ये तीनों ही ऑप्शन है। इसको आप बाय डिफ़ॉल्ट ही रहने दें या फिर थोड़े से चेंज कर सकते हैं, या फिर ज़्यादा चेंज करने से कोई खास फ़र्क पड़ता नहीं है। नीचे है कॉल्स वाला ऑप्शन, तो आपकी जो कॉल आएगी व्हाट्सएप पर, चाहे वीडियो कॉल हो चाहे ऑडियो वाली कॉल हो, तो उसके उसके आने के बाद आपकी कौन सी रिंगटोन बजेगी तो वो भी यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। अलग तरीके की रिंगटोन यहाँ पर भी मौजूद है, अलग अलग तरीके से इस्तेमाल आप कर सकते हैं। वहीं पर वाइब्रेशन वाला ऑप्शन है, इसको भी आप ऑफ कर दीजिए क्योंकि फ़ोन वाइब्रेशन होना अच्छी बात नहीं है। तो इस तरह की ये व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन सेटिंग है जो कि आप बदल सकते हैं, चेंज कर सकते हैं और इससे काफ़ी ज़्यादा आपको हेल्प भी होगी कौन से मैसेज आए हैं ये पता करने में, और साथ ही वाइब्रेशन आप फ़ोन का इससे बंद भी कर सकते हैं। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी ज़रूर कर दीजिए। और भी कोई जानकारी जानना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आप हमें और भी इन्फॉर्मेशन पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।